Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching cnri. Dear friends, आज जो हम paper का डिस्कशन कर रहे हैं ये एक्चुअल में upsc 2020 MAINCHEMISTRY का paper है। आपको पता है कि ये कैसा होता है, थ्योरेटिकल paper है और थ्योरेटिकल paper में chemistry में कैसे अप्रोच लगानी है, कितना लिखना है, मार्क्स के हिसाब से कितना लिखना है और कैसे हम इसको लिखेंगे, कैसे समझेंगे, ये सारी की सारी बातें आज हम डिस्कस करेंगे। इस चैनल का पर्पस भी यही है कि हम MINIMUM TIME में MAXIMUM STUDY कराते हैं। तो चलिए आइए questions को डिस्कस करते हैं और समझते हैं कॉन्सेप्ट को। तो चलिए questions को डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से इनमें अप्रोच लगेगी। क्वेश्चन करें, consider the following reaction X Y and Z and answer the following questions. आपको क्या दिया गया है, आपको तीन रिएक्शंस दी गई हैं एक्स वाई और जेड, और साथ में आपसे कहा जा रहा है कि भाई इनमें चार क्वेश्चन जो दिए गए इनके आंसर आपको देने हैं। अगर आप इस रिएक्शन को देखो तो आप क्या देख रहे हो कि यहाँ पर एल्कीन का हाइड्रोहेलोजिनेशन हो रहा है। हाइड्रोहेलोजिनेशन का मतलब हाइड्रोजन का भी अटैचमेंट हो रहा है और हेलोजन का भी अटैचमेंट हो रहा है, यानी हाइड्रोजन और हेलोजन दोनों लग रहे हैं। हेलोजन में यहाँ क्या है, क्लोरीन है, तो भाई हाइड्रोक्लोरिनेशन हो रहा है। क्या है कि यहाँ देखो भाई पाई बॉन्ड टूट रहा है और पाई बॉन्ड टूट रहा है और हाइड्रोजन और क्लोरीन लग रहा है। अब जरा देखना, दो कंडीशन यहाँ पर हो गई, क्या कि अगर यहाँ पे क्लोरीन लगा हुआ है तो इसका मतलब है यहाँ पर हाइड्रोजन लगा होगा, क्योंकि भाई ये पाई बॉन्ड टूटा ना इन दोनों कार्बन के बीच में। और दूसरी कंडीशन ये कि अगर इधर क्लोरीन लगा है तो मतलब इधर हाइड्रोजन लगा होगा। यहाँ पर अगर देखें तो इस वाले में अगर देखें तो यहाँ पर भी दो पॉसिबिलिटी कि भाई इधर क्लोरीन लगा दिया, इधर क्लोरीन लगा दिया तो इधर हाइड्रोजन लगा होगा, और यहाँ पर अगर क्लोरीन लगा दिया तो इसका मतलब यहाँ हाइड्रोजन लगा होगा। इस वाले में अगर हम देखें तो यहाँ पर भी यही कंडीशन है कि डबल बॉन्ड को ब्रेक किया और इधर हाइड्रोजन इधर क्लोरीन लगाया और यहाँ इधर क्लोरीन इधर हाइड्रोजन लगाया। चलिए चार क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है और फिर एक एक को समझते हैं। कल which reaction is the fastest, briefly explain. ठीक है भाई, एक्सप्लेन। अच्छा आप जरा एक बात बताओ, ब्रीफली एक्सप्लेन की बात कर रहा है तो क्या है कि भाई इसमें हम थ्योरी नहीं लिखेंगे, लेकिन क्वेश्चन में रिएक्शंस को लिखेंगे कि भाई रिएक्शन कौन सी फास्टेस्ट है, यानी रिएक्शन मैकेनिज्म को यहाँ पर हम लिखेंगे। फिर कह रहा है कि explain what is the major product of the fastest reaction. भाई मेजर प्रोडक्ट कौन सा होगा फास्टेस्ट रिएक्शन का, तो ये तो अभी हम मैकेनिज्म लिखेंगे तो पता चल जाएगा कि कौन सी रिएक्शन फास्टेस्ट है और उसका मेजर प्रोडक्ट कौन सा होगा। चलिए हम मेजर और माइनर भी यहाँ पर लिखते हुए चल सकते हैं। इसके साथ में अगला है कि write the detailed curved arrow mechanism of the fastest reaction and find the RDS. हम क्या करेंगे, डिटेल्ड कर्व एरो मैकेनिज्म को लिखेंगे, उसकी जो, जो फास्टेस्ट रिएक्शन होगी और उसकी आरडीएस को, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप को हम फाइंड करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद करें offer an answer of your choice of RDS, यानी कि आपको रेट डिटरमाइनिंग स्टेप के लिए कोई एक आंसर जो है वो देना होगा, ठीक है ना। तो चलिए पहले क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, x को देख लिया, तो ये मेरे पास x है। अब x जो है वो क्या है, इस तरह इसका हम प्रोटोनेशन करेंगे।
HCl के साथ में। अब अगर आप ये देखो तो इस एल्कीन में अगर आप देखें तो ये वाला कार्बन एक कार्बन है, ये दूसरा है और ये तीसरा कार्बन है, यानी क्या है, प्रोपीन है। इस वाले कार्बन को मैं के इन दोनों के बीच का ये पाई बॉन्ड टूट रहा है और हाइड्रोजन और हेलोजन लग रहा है। मेरे पास दो पॉसिबिलिटी हैं, क्या क्या। पहली बात तो ये कि ये वाला कार्बन जो है वो दो कार्बन से बॉन्डेड है, भाई दो कार्बन से बॉन्डेड है, और हाइड्रोजन कितने हैं, तो हाइड्रोजन देख लो कि वन टू थ्री, यानी कि तीन वैलेंसी इसने कंप्लीट कर ली है, तो इसका मतलब इसके पास एक हाइड्रोजन है, यानी कि ये इस पर एक हाइड्रोजन और दो कार्बन है। अच्छा आप जरा बताओ कि अगर दो कार्बन, एक कार्बन कोई दो कार्बन से लगा हो, अगर कोई भी एक कार्बन दो कार्बन से डायरेक्टली बॉन्डेड है तो कैसा होगा, वो वन डिग्री होगा, टू डिग्री होगा कि थ्री डिग्री, वो प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा कि वो टर्सरी होगा। समझ में आ गया भाई कि ये जो होगा वो कैसा है, सेकेंडरी कार्बन है, तो ये टू डिग्री कार्बन है। इस वाले कार्बन की अगर हम बात करें तो इस वाले कार्बन ने दो बॉन्ड बनाए हुए हैं, तो इसका मतलब है कि दो वैलेंसी इसकी हाइड्रोजन से कंप्लीट होनी है, मतलब कि ये जो है वो दो हाइड्रोजन से बॉन्डेड है, और कार्बन कितने हैं, तो कार्बन एक है, तो एक कार्बन से ये बॉन्डेड है। जब भी कोई कार्बन एक कार्बन से बॉन्डेड होता है तो कैसा होता है, उसको हम वन डिग्री कार्बन कहते हैं। तो ये जो होगा वो कैसा है, वन डिग्री कार्बन हो गया, यानी कि ये प्राइमरी कार्बन है और ये हमारा कैसा है, सेकेंडरी कार्बन है। किसी भी एल्कीन का प्रोटोनेशन अगर करते हो तो जरा सोचो भाई क्या बनेगा। किसी भी एल्कीन का प्रोटोनेशन करते हो तो जरा सोचो क्या बनेगा भाई, कार्बोनियम आयन बनेगा। तो इसका मतलब है कि मेरे पास दो पॉसिबिलिटी हो गई। अगर हम वन डिग्री कार्बोनियम आयन इस पे अगर हम H plus लगाएंगे तो यहाँ पर लगेगा, तो इसका मतलब है मेरे पास प्लस चार्ज आ गया यहाँ, और अगर हम इस पे लगाएंगे कार्बन पे हाइड्रोजन तो यहाँ पर लगेगा प्लस चार्ज। तो ये हो गया इस तरह से। आप कहोगे सर ये बात कुछ समझ में नहीं है, तो भाई ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से वाला बॉन्ड आपने शिफ्ट किया इधर, तो इस पर आ गया क्या माइनस चार्ज, इस वाले कार्बन पे आ गया क्या प्लस चार्ज। अब माइनस पे जाके H plus लगेगा ना, तो जब ये H plus इससे जाके लग गया, जब इस पे जाके लग गया तो प्लस चार्ज आ गया, ये ये बन गया। और दूसरी कंडीशन ये कि यहाँ से ये इधर साइड चला गया, इधर साइड चला गया, तो इस पर माइनस चार्ज आ गया, तो यानी H plus आके इस पर लग गया, तो प्लस कहाँ पर आ गया, इस पर, यानी कि बन गया ये। इस वाले की अगर आप बात करो तो आपने बोला कि सर टू डिग्री कार्बोनियम आयन बन गया। मैंने कहा चलो खुद ठीक है, क्योंकि भाई दो कार्बन से लगा हुआ है तो टू डिग्री कार्बोनियम आयन है, और ये एक कार्बन से लगा है यानी कि वन डिग्री कार्बोनियम आयन है। और क्या बता सकते हो? आपने कहा कि सर देखिए यहाँ पर लगा हुआ है मिथाइल ग्रुप, यहाँ पर भी लगा है मिथाइल ग्रुप, यहाँ पर लगा है सी एच टू और यहाँ पर लगा है सी एच थ्री, यानी कि इस पे कितने टू अल्फा हाइड्रोजन हैं, और यहाँ पर अगर देखें तो थ्री अल्फा हाइड्रोजन ये और थ्री अल्फा हाइड्रोजन ये, यानी कि ये सिक्स अल्फा हाइड्रोजन के हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबल हो रहा है। और साथ ही साथ जो है इसमें दो प्लस आई इफेक्ट भी लग रहा है। मिथाइल ग्रुप का क्या लगता है, प्लस आई इफेक्ट, और प्लस आई इफेक्ट जो होता है कार्बोनियम आयन को क्या करता है, स्टेबल करता है। तो यहाँ पर टू प्लस आई इफेक्ट लग रहा है और साथ ही साथ सिक्स अल्फा हाइड्रोजन भी है।
चलो भाई यहाँ देख लो, तो यहाँ पर आप क्या कह रहे हो, यहाँ पर आप कह रहे हो कि भाई ये दो अल्फा हाइड्रोजन के हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबल हो रहा है और साथ में इथाइल ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट भी लग रहा है। तो इथाइल ग्रुप का यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट लग रहा है और दो अल्फा हाइड्रोजन के कॉन्जुगेशन से ये क्या स्टेबल हो रहा है। तो बताओ कौन ज़्यादा स्टेबल, ये कि ये? तो टू डिग्री कैसा है, ज़्यादा स्टेबल, और स्टेबल ज़्यादा है तो भाई ये क्या करेगा, क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन कर जाएगा और रिएक्शन करने के बाद में ये प्रोडक्ट बना देगा, और यहाँ पर ये वाला क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन कर जाएगा और रिएक्शन करने के बाद में प्रोडक्ट बना देगा ये, ये वाला। अब इन दोनों में मेजर और माइनर कौन है? तो भाई जो स्टेबल कार्बोनियम आयन बनाएगा वो मेजर, यानी कि कौन हो गया ये मेजर, और ये कौन हो गया माइनर, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये मेजर हो गया और ये कैसा हो गया, माइनर प्रोडक्ट हो गया। वाई रिएक्शन को चलिए देख लेते हैं कि वाई रिएक्शन में क्या हो रहा है। वाई में अगर आप देखो तो प्रोपीन पे टू पे मिथॉक्सी ग्रुप लगा दिया है, तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर मिथॉक्सी ग्रुप लगा देते हैं, तो ये प्रोपीन और यहाँ पर लगा दिया O C H three group. अब हमने क्या किया, इसकी रिएक्शन करा दी किसके साथ में, एच सी एल के साथ प्रोटोनेशन किया। भाई दो पॉसिबिलिटी जैसे पहले थी वैसे ही यहाँ पर भी है। क्या क्या पॉसिबिलिटी है, एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि यहाँ पर ओ सी एच थ्री और ये प्लस चार्ज आएगा, और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि यहाँ पर ओ सी एच थ्री और यहाँ पे प्लस चार्ज आ जाएगा। अब मुझे एक बात ये बताओ कि ये तो वन डिग्री कार्बोनियम आयन है और ये कैसा है, टू डिग्री कार्बोनियम आयन है, तो तुरंत आप बोलोगे कि सर टू डिग्री कार्बोनियम आयन ज़्यादा स्टेबल होता है, बट एक्चुअल में इसकी स्टेबिलिटी जो होती है वो टू डिग्री की वजह से तो होती ही है, साथ ही साथ इसमें कुछ और भी लगता है। आपको एक मालूम है कि बात मालूम है कि ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छः, तो छः में दो बॉन्ड उसने बना दिए तो बच गए कितने, चार, यानी कि दो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन अभी इसके पास हैं। ऑक्सीजन भी सेकंड पीरियड का है, कार्बन भी सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, बढ़िया बैक बॉन्डिंग करेगा, यानी बैक बॉन्डिंग यहाँ पर हो जाएगी और बैक बॉन्डिंग की वजह से ये कार्बोनियम आयन ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि चार्ज जो होगा वो तुरंत कैसा हो गया, न्यूट्रल हो गया। तो यहाँ पर क्या हुई, बैक बॉन्डिंग हुई। अब एक बात ये बताओ कि इस ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज क्या आया, प्लस, तो इसका मतलब इसका प्लस एम इफेक्ट है। तो मतलब समझ में आता है कि ये प्लस एम इफेक्ट की वजह से और साथ में साथ बैक बॉन्डिंग की वजह से बहुत ज़्यादा स्टेबल कार्बोनियम आयन होता है, और जब बहुत ज़्यादा स्टेबल कार्बोनियम आयन है तो ये क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करके ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर देगा कुछ इस तरह से, जो कि इन्होंने यहाँ पर दिया है। अब सोचो इसका भी प्रोडक्ट दिया हुआ है तो इसमें क्या हो रहा होगा, इसमें कुछ नहीं हो रहा है भाई, क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन कर रहा है, रिएक्शन करने के बाद में ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन इस तरह से कर रहा है और ये बना देगा क्या, ओ सी एच थ्री, और ये प्रोडक्ट बन जाएगा। मेजर और माइनर जरा बोलो तो आप बोलोगे सर ये जो होगा वो कैसा होगा, मेजर, और ये वाला कौन सा होगा, माइनर।
कुछ समझ में आ रहा है क्या? तो ये जो होगा वो कैसा मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा और ये कैसा माइनर। अब जरा इन दोनों में थोड़ा सा कंपैरिजन कर लूं मैं, एक्स में और वाई में। एक्स में आप देख रहे हो कि भाई टू डिग्री कार्बोनियम आयन ज़्यादा स्टेबल था, इसकी वजह से ये मेजर प्रोडक्ट बना, और वाई में भी देख रहे हो कि टू डिग्री कार्बोनियम आयन है, बट ये एक्चुअल में मीसोमेरिक इफेक्ट की वजह से और बैक बॉन्डिंग की वजह से ज़्यादा स्टेबल है। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल होने की वजह से इन दोनों में अगर मैं फास्ट रिएक्शन बोल दूँ ये कौन सी होगी, आप कहोगे सर ये ज़्यादा स्टेबल कार्बोनियम आयन बनना यानी ये रिएक्शन फास्ट होगी, इससे इससे, यानी एक्स रिएक्शन जो होगी वो स्लो होगी और वाई रिएक्शन कैसी होगी, फास्ट होगी। अब जेड के बारे में ज़रा देख लेते हैं और फिर हम ओवरऑल यहाँ पर व्यू को देखते हैं। जेड के बारे में अगर हम बात करें तो जेड में अगर आप देखो तो यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर भी आपको प्रोपीन ही दिया हुआ है, बट साथ में लगा दिया क्या, टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप एक लगा दिया। तो यहाँ पर टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप लगा दिया, तो अब यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी और भी बनेगी, बट उसको यहाँ पर इन्होंने दिया नहीं है। मैं अभी आपको बताऊंगा कि एक पॉसिबिलिटी और क्या है। चलिए इसका प्रोटोनेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इसका प्रोटोनेशन किया, तो यहाँ पे H plus के साथ प्रोटोनेशन किया तो आपके पास में दो कंपाउंड बनेंगे, मतलब दो आयन बनेंगे। एक कार्बोनियम आयन जो बनेगा वो तो ये वाला बनेगा, और एक कार्बोनियम आयन जो बनेगा, थोड़ा मैं इसको नीचे बना दूं जिसको मैं दिखाना चाह रहा हूं, और दूसरा कार्बोनियम आयन जो बनेगा वो ये वाला बनेगा। एक हो गया प्राइमरी, भाई डबल बॉन्ड टूटेगा, H plus लगेगा, सीधी सी बात है, एक बार H plus यहाँ लगेगा, एक बार H plus यहाँ लगेगा, दो पॉसिबिलिटी यहाँ पर बनेंगी, ठीक है ना। ये कैसा हो गया वन डिग्री कार्बोनियम आयन, और ये कैसा हो गया टू डिग्री कार्बोनियम आयन, और इन दोनों के ही प्रोडक्ट आपको यहाँ पर दिखाए हैं, लेकिन एक रीअरेंजमेंट और यहाँ पर हो जाएगा टू डिग्री से थ्री डिग्री वाला। आप अगर देखो तो यहाँ पर अगर हम मिथाइल शिफ्ट करा दें, ये मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, ये मिथाइल ग्रुप यहाँ से इधर पे आ जाए, भाई अपनी वन पोजीशन से किस पे आ गया, टू पे आ गया, तो ये क्या हो गया वन टू मिथाइल शिफ्ट हो गई, ये क्या हो गया वन टू मिथाइल शिफ्ट हो गई, और वन टू मिथाइल शिफ्ट होने की वजह से ये इधर साइड लग गया, यानी कि ये बन गया कुछ इस तरह से। बस सोचो ये मिथाइल लग गया इधर साइड, तो एक मिथाइल पहले से लगा ये है, और यहाँ पर दो मिथाइल लगे हुए हैं, तो इनके ऊपर, इसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा ना। तो जब आ जाएगा तो इसका भी एक प्रोडक्ट बनेगा, बट उस प्रोडक्ट को इन्होंने यहाँ पर कंसीडर नहीं किया है। इस प्रोडक्ट को अगर आप देखो तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, और जब नहीं दिया हुआ है तो हम इसको भी कंसीडर नहीं करेंगे। हमको जो बोला गया है हम उस हिसाब से बात करेंगे। इन्होंने वन डिग्री का प्रोडक्ट बनाया हुआ है और टू डिग्री का प्रोडक्ट बनाया हुआ है, तो भाई हम वन डिग्री का प्रोडक्ट बना देंगे, यानी यहाँ पर क्लोरीन लगा देंगे, और टू डिग्री का प्रोडक्ट बना देंगे, यानी कि यहाँ पर क्लोरीन लगा देंगे, ठीक है ना। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, इसके बाद इसको हटाता हूं मैं, स्क्रीनशॉट ले लिया। चलिए बात करते हैं। तो अब हमको यहां पर एक बात ये समझ में आ गई कि भाई अगर हम जेड की बात करें, अगर हम क्या करें, जेड की बात करते हैं तो जेड में मेरे पास में दो पॉसिबिलिटी हैं। एक तो मेरे पास कार्बोनियम आयन जो बना है वो ये वाला बना है, और दूसरा मेरे पास कार्बोनियम आयन बना है तो वो ये वाला बना है। अब यहाँ पे क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन करा देंगे और क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन करा के फाइनल प्रोडक्ट बना देंगे। तो ये क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन हो गई, ठीक है ना, ये बन गया प्रोडक्ट। और इस वाले में अगर हम ये ऐसे आया, एक मिनट, ठीक है ना, और इधर साइड अगर हम देखें तो ये क्लोराइड आयन के साथ रिएक्शन हो गई, ये क्लोराइड आयन लग गया और ये टर्सरी ब्यूटाइल लग गया, यानी कि ये वाला इस तरह से, ठीक। तो चलिए पहला वाला क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो गया कि आपको जो है वो करना क्या है कि which reaction is fastest briefly explain. तो आपने रिएक्शन मैकेनिज्म के हिसाब से इसको एक्सप्लेन कर दिया। अब यहीं पर अगर मैं सोचूं, मैं आपसे एक बात बोलूं कि बताओ भैया एक्स, वाई और जेड में रिएक्शन का ऑर्डर क्या होगा, ये ऐसे आउट ऑफ द, अ, इसके क्वेश्चन है। तो अगर मैं सोचूं तो आप ये बोलोगे कि सर यहाँ पर एक बात हमको समझ में आती है। मैंने कहा भाई क्या? आपने कहा सर देखिए वाई में जो है वो तो लग रही बैक बॉन्डिंग, यानी सबसे ज़्यादा स्टेबल तो ये कार्बोनियम आयन बनाएगा, ये वाई सबसे ज़्यादा फास्ट होगी। चलो ठीक है भाई। अब ये बताओ एक्स में और जेड में कौन ज़्यादा फास्ट होगा? तो आपने बोला कि सर देखिए जेड में एक रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी होती है कि ये 2 डिग्री से 3 डिग्री बना रहा है, जबकि अगर आप यहाँ पर देखें, जबकि आप, अ, सॉरी जेड में अगर आप देखें तो 3 डिग्री, 2 डिग्री से 3 डिग्री बना रहा है, और एक्स में अगर आप देखें तो यहाँ पर इस तरह की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, यहाँ पर ये 2 डिग्री का 2 डिग्री था और इसमें कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं था। रीअरेंजमेंट का मतलब और ज़्यादा स्टेबल कार्बोनियम आयन बनना है, यानी वो रिएक्शन और फास्ट होगी, यानी वाई के बाद आ जाएगी कौन सी जेड, और जेड के बाद आ जाएगी एक्स। तो ये जो होगा वो decreasing order of rate of reaction हो जाएगा। इस तरह से अगर आपको तीनों में कंपैरिजन भी कराया जाता है तब भी आप यहाँ पर बता देते कि सर कौन सी फास्ट होगी और कौन सी जो होगी वो स्लो रिएक्शन होगी। ये बात समझ में आ गई ना, ठीक। तो चलिए ये मैंने ऐसे आपको बता दिया। अब सेकंड क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि explain what is the major product of the fastest reaction. तो आपको समझ में आ गया कि भाई जो मेजर प्रोडक्ट है जो फास्टेस्ट रिएक्शन का वो कौन है। वो फास्टेस्ट रिएक्शन, सबसे पहले सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो फास्टेस्ट रिएक्शन की अगर हम बात कर रहे हैं तो फास्टेस्ट रिएक्शन हमारे पास जो है वो कौन सी है, वाई है। और इसका मेजर प्रोडक्ट की अगर हम बात करते हैं तो इसका मेजर प्रोडक्ट जो आएगा वो ये वाला प्रोडक्ट आएगा, यहाँ पर Cl और OCH3 एक साथ लगे हुए हैं, क्योंकि बैक बॉन्डिंग की वजह से ये जो है वो क्या है, स्टेबल है। तो आप यहाँ पर लिख भी सकते हो कि due to back bonding and plus M effect of the methoxy group, ठीक है, secondary carbonium ion is most stable than the other reactions, therefore this is the major product of the fastest reaction, ठीक है ना। इसके बाद थर्ड बोल रहा है कि write, write the detail curved arrow mechanism of the fastest reaction and find the RDS। तो चलिए भाई देख लेते हैं थर्ड क्वेश्चन की।
अब देखिए थर्ड क्वेश्चन के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये कह रहा है कि write the detailed curved arrow mechanism of the fastest reaction and find the RDS. तो चलो ठीक है भाई, तो यहाँ पर क्या हुआ, ये आपके पास में ओ सी एच थ्री है और यहाँ पर ये डबल बॉन्ड लगा हुआ है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप एक बात ये देखेंगे कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर ये डबल बॉन्ड जो है ये चूँकि यहाँ पर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है इसलिए यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो होती है वो प्लस एम की होती है। तो अगर आप उस हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पर जो होगा एच प्लस जाके लग जाएगा इस तरह से। तो एक, एक बार मूवमेंट जो होगा वो इस तरह से आ रहा है और इस तरह से जब आ रहा है तो ये बनेगा जाके ओ माई ओ सी एच थ्री, ठीक है ना, ये बन जाएगा O C H three, double bond इस पे आ जाएगा प्लस चार्ज और यहाँ पर आ जाएगा क्या माइनस चार्ज, और ये एच प्लस आके लग गया कहाँ पर, यहाँ पर। तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा double bond O plus C H three. अब आपको समझ में आ रहा है कि ये वाला बॉन्ड जो होगा चूंकि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है इसलिए इसमें प्लस चार्ज जो होता है उतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होगा, तो इसलिए ये मूव करके आ जाएगा किधर, इस साइड आ जाएगा। तो ये हो जाएगा क्या ओ सी एच थ्री और यहाँ पर प्लस चार्ज आ जाएगा और उसके बाद में क्लोराइड आयन जो होगा वो इस पर अटैक करेगा और अटैक करने के बाद में ये बना देगा सी एल और ये बन जाएगा क्या ओ सी एच थ्री। तो इस तरह से ये जो होगा वो प्रोडक्ट बन जाएगा। तो आपने क्या किया, कर्व्ड एरो जो है वो मैकेनिज्म से इसको जो है वो आपने दिखा दिया, ठीक है ना, इस तरह से। इसके बाद में आरडीएस की अगर हम बात करते हैं तो आरडीएस जो होगी वो एक्चुअल में कार्बोनियम आयन फॉर्मेशन में हो, स्टेप होगी। तो ये स्टेप जो होगी वो कैसी होगी, आरडीएस होगी। उसके बाद कह रहा है कि offer an answer, uh, for your choice, choice of the RDS. तो अगर आप यहाँ पर देखो तो आप यहाँ पर एक बात देख रहे हो कि एक रिएक्शन इंटरमीडिएट बन रहा है और दो ट्रांजिशन स्टेट बनेंगी। तो आप यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम से इसको समझा सकते हो। तो यहाँ पर आप पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम इसका बना दीजिए। ये जो होगा पोटेंशियल एनर्जी है, रिएक्शन कोऑर्डिनेट है, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है, ये ट्रांजिशन स्टेट सेकंड होगा, ये ट्रांजिशन स्टेट फर्स्ट होगा, ये कार्बोनियम आयन होगा, ठीक है ना। अब अगर मैं इसमें आरडीएस की बात करूँ, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप की बात करूँ, तो भैया ये देखो इसकी एनर्जी जो है वो इतनी है और इसकी एनर्जी कितनी है, कम है। तो जो फास्ट रिएक्शन होगी वो कैसे होगी, उसकी एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा है। तो इसका मतलब ट्रांजिशन स्टेट वन जो है इसकी एनर्जी कैसी हायर है, इसका मतलब है कि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप जो आएगी वो आपकी यही वाली आएगी। तो जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगी वो कौन सी होगी, टी एस वन जो होगी वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगी। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, इस तरह से इस क्वेश्चन को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है the rate constant for the reaction of diphenyl chloromethane with pyridine and triethylamine is same. Write the structure of the major product in the following reaction and justify your answer. तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, यहाँ पर आपको दिया है डाईफिनाइल क्लोरोमीथेन। तो ये डाईफिनाइल क्लोरोमीथेन है, ये कार्बन से क्लोरीन लगा है और इसकी रिएक्शन पिरिडीन के साथ में करा दी है और साथ ही साथ में ट्राई इथाइल अमीन के साथ करा दी है। अब जरा देखना है, यहाँ पर दिया हुआ कि ये दोनों वन इस टू वन के रेशियो में है और लार्ज एक्सेस में है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मेजर प्रोडक्ट यहाँ पर बताना है। अगर आप क्वेश्चन को सही से पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको आंसर समझ में आ जाएगा कि वही क्या है। तो चलिए कुछ पॉइंट को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि the rate constant for the reaction of diphenyl chloromethane with pyridine and triethyl amine is same. भैया रेट कांस्टेंट की वैल्यू सेम है। रेट कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, अगर मैं रेट कांस्टेंट की बात करूं तो ये इसकी वैल्यू जो है वो क्या हो रही है, सेम आ रही है। और सेम आ रही है किसके लिए, पायरिडीन के लिए भी और ट्राइथाइल एमीन के लिए भी। इसका मतलब कि आरडीएस में यानी कि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में ये दोनों हैं ही नहीं, ये डिटरमाइनिंग स्टेप में ये दोनों है ही नहीं। इसकी वजह से यहाँ पर रिएक्शन जो होगी वो इनसे इंडिपेंडेंट हो गई और इंडिपेंडेंट होने की वजह से क्या होगा कि यहाँ पर रेट कांस्टेंट की वैल्यू जो है वो क्या रही है, सेम। दूसरी बात क्या ये रहा है क्या, दूसरी बात ये कि ये रिएक्शन होगी किस नेचर की, तो आप जरा देखो कि यहाँ पे नाइट्रोजन जो है इसके पास क्या है, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, इधर पे भी नाइट्रोजन पे क्या है, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, और ये क्लोरीन जो है वो कैसा है, लीविंग ग्रुप है, तो किस चार्ज में निकलेगा, माइनस चार्ज में निकलेगा। और यहाँ पर ये लोन पेयर इस पे अटैक करेंगे, मतलब कैसा हो रहा है, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है। और न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन को आप याद करो कि जिसमें कि न्यूक्लियोफाइल पर डिपेंड ना करे रिएक्शन, तो सिर्फ सबस्ट्रेट पे करे, तो सबस्ट्रेट का मतलब कितने मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल पे कर रहा है, तो एक मॉलिक्यूल यानी वो कैसे हो गई, एस एन वन रिएक्शन हो गई, यानी कि ये एस एन वन रिएक्शन को फॉलो करेगी। अच्छा, एस एन वन रिएक्शन में को फॉलो करेगी तो बनता क्या है, तो चलो भाई बना लेते हैं। यानी कि पहली बात तो ये हो गई कि reaction follow S N one mechanism, ठीक। अब बनता क्या भैया, तो बनता है जो है वो कार्बोनियम आयन बनता है। तो चलिए देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या कार्बोनियम आयन बन सकता है। एक बार देखते हैं भाई कि यहाँ पे कार्बोनियम आयन की पॉसिबिलिटी है क्या।
यहाँ से हमने लीविंग ग्रुप को लीव किया और लीविंग ग्रुप जो होगा वो लीव हो गया, और लीव होने के बाद में बन गया क्या, कार्बोनियम आयन यहाँ पर बन गया। अगर मैं इस कार्बोनियम आयन की बात करूं तो ये कैसा है, रेजोनेंस स्टेबलाइज है, ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है। अगर आप इसको देखें तो ये एक्चुअल में बेंज हाइड्रिल कार्बोनियम आयन है, या फिर हम इसको कह दें दूसरी लैंग्वेज में कि ये डाइफिनाइल मिथाइल, ये कैसा है, डाइफिनाइल मिथाइल कार्बोनियम आयन है। तो ये बेंज हाइड्रल कार्बोनियम आयन या फिर क्या ऐसा है, try di diphenyl methyl carbonium ion है, जो कैसा है, रेजोनेंस स्टेबलाइज है, जो कैसा है, रेजोनेंस स्टेबलाइज है, इस वजह से ये बन जाएगा। यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये, ये कैसी लिसिस है, ये बॉन्ड की लिसिस कैसी हो रही है, होमोलिसिस की हेट्रोलिसिस। तो आपको एक बात ये समझ में आती है कि जब दो डिफरेंट एटम के बीच आप बॉन्ड को ब्रेक करते हो तो वो हेट्रो होता है, हेट्रो मतलब डिफरेंट और होमो का मतलब सेम। तो क्या ये दोनों डिफरेंट एटम है? तो भाई यहाँ ठीक है, ये कार्बन लगा हुआ है और ये क्लोरीन लगा है, यानी ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, हेट्रो है, तो यहाँ पर कैसा होगा, हेट्रोलिटिक हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, ये हेट्रोलिटिक है, और दूसरी बात यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि ये क्या होगा, ये ये स्टेप ही रेट डिटरमाइनिंग स्टेप हो जाएगी, और ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप हो जाएगी, कार्बोनियम आयन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अगर हम इसका रेट ऑफ रिएक्शन देखें तो रेट ऑफ रिएक्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका पी एच टू, ये कैसा होगा, पी एच टू हो गया, और ये क्या हो गया, सी एच सी एल पे तो डिपेंड करेगा, लेकिन न्यूक्लियोफाइल पे डिपेंड करेगा क्या, तो न्यूक्लियोफाइल है ही नहीं यहाँ पर, न्यूक्लियोफाइल इस रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में है क्या, नहीं है, और जब नहीं है तो इस पे डिपेंड नहीं करेगा, यानी कि इसकी पावर जो है हो जाएगी क्या, जीरो हो जाएगी, इंडिपेंडेंट हो गया, ठीक है। अच्छा, अब ये आपसे एक बात कह रहा है, कह रहा है कि write the structure of the major product in the following reaction. तो भाई ये रिएक्शन हो रही है तो इसका मेजर प्रोडक्ट क्या होगा। अब एक बार जरा ये देखो, अब दूसरी बात चलो यहाँ पर देखते हैं। एक बार ये देखो कि ये रिएक्टेंट है और इस पर दो रिजेंट अटैक कर रहे हैं, ये रिएक्टेंट है और दो रिजेंट अटैक कर रहे हैं, तो ये कैसी हो गई, कंपटीशन रिएक्शन हो गई। ये कैसे हो गई, कंपटीशन रिएक्शन हो गई। कंपटीशन रिएक्शन में ये होता है कि दो रिजेंट जो होते हैं वो साइमल्टेनियस एक एक रिएक्टेंट पे अटैक करते हैं, और जब वो उस पर अटैक करते हैं तो जो स्ट्रांग होता है, जो स्ट्रांग होता है न्यूक्लियोफाइल, वो जाके जो होता है वो मेजर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। तो चलिए अब यहाँ पर देख लेते हैं कि भाई मेजर प्रोडक्ट जो होगा वो कौन सा बनेगा। तो कंपटीशन रिएक्शन है, तो चलो देख लेते हैं। दो रिजेंट के बीच में यहाँ पर क्या हो रहा है, कंपटीशन हो रहा है कि मैं मेजर प्रोडक्ट बनाऊंगा और दूसरा कह रहा है मैं मेजर प्रोडक्ट बनाऊंगा। तो ये हो गया कार्बोनियम आयन। अब इस पर अटैक करा दिया मैंने किसका, पायरिडीन का।
दोनों ही आपको बताए गए हैं कि लार्ज एक्सेस में है, ठीक है ना। और ये एन ई टी थ्री का, इसके पास भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है। एक पॉसिबिलिटी कि ये भाई डोनेट करेगा, एक पॉसिबिलिटी कि ये भाई बनाएगा। तो चलो देख लेते हैं, इसने बनाया तो ये बन गया जाके इस तरह से कुछ प्लस चार्ज आ गया, और इसने जब बनाया तो ये कुछ इस तरह से बन गया। अब आप एक बार जरा देखो तो ये कैसा है, पिरिडीनियम सॉल्ट बन गया, और ये कैसा है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट है। भाई क्या है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट है। क्या यहाँ एन एच फोर प्लस जैसा कुछ है? हाँ है भैया, यहाँ पर नाइट्रोजन है तीन एल्काइल के साथ में, और एक ये एल्काइल ग्रुप भी है, मिथाइल से लगा हुआ है, रिंग से नहीं लगा है, मिथाइल से। तो एक ऐसा टेट्रा एल्काइल जो है वो का-, आयन बना हुआ है, ये टेट्रा एल्काइल अमोनियम आयन बना है, या आप इसको कह सकते हो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। तो ये क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बन गया, और ये बन गया कैसा, पिरिडीनियम बन गया।
डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो को आगे लास्ट तक देखने के बाद अगर आपके मन में कोई क्वेरी आती है तो आप इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं आपकी लगभग सारी क्वेरी की का सॉल्यूशन दे सकूं। मेरी लगातार कोशिश ये है कि आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन दे सकूं, और इसके लिए मैं लगातार वीडियो को अपलोड कर रहा हूं। आपका प्यार मुझे लगातार मिल रहा है। अगर आपको ये लगता है कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है तो आप इसे लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स और जिसको भी इसकी ज़रूरत है उसके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिले। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली यूज़फुल वीडियो की इन्फॉर्मेशन लगातार आपको मिलती रहे।
इन दोनों में स्टेबिलिटी की बात करें तो ये वाला ज़्यादा स्टेबल है और ये कैसा है, कम स्टेबल है। तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, ये जो होगा वो जल, ज-, मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा और ये कैसा हो जाएगा, माइनर प्रोडक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से इसका मेजर प्रोडक्ट है। आपसे क्वेश्चन भी कह रहा है कि मेजर प्रोडक्ट जो है वो आपको बताना है और अपने आंसर को जस्टिफाई करना है। तो इस तरह से आप इसको जस्टिफाई कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है although carbon and magnesium are both common elements in the human body but Grignard reaction is not observe in the human body, explain it.
आपसे कह रहा है कि भाई कार्बन और मैग्नीशियम दोनों के दोनों जो हैं वो कॉमन एलिमेंट है ह्यूमन बॉडी में, इसके बाद भी ग्रिग्नार्ड रिएक्शन जो होती है वो नहीं होती है। इसके, इसको आपको बताना है कि ह्यूमन बॉडी में ग्रिग्नार्ड रिएक्शन क्यों नहीं होती। तो पहली बात तो ये ग्रिग्नार्ड रिएक्शन है क्या, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का प्रिपरेशन जो होता है इसके बारे में यहाँ पे कहा गया है। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की प्रिपरेशन की अगर आप बात करते हो तो आप एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन कराते हो मैग्नीशियम के साथ in presence of dry ether, ठीक है ना, in presence of dry ether, और आप बना देते हो एल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड। ये एक नॉर्मल सी रिएक्शन है जिससे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन होता है। हालांकि रिएक्शन बहुत सारी हैं बट आपको इन, इनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताना है, आपको कॉन्सेप्ट पे जो है वो समझाना है। तो एक नॉर्मल रिएक्शन आपने यहाँ पर लिख लिया और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन कर दिया। अब एक बात जरा समझो कि आप यहाँ पर लेते क्या हो, आप जो है यहाँ पर ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हो। ड्राई ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हो तो यहाँ पर क्या आपने वाटर लिया? आपने नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि वाटर क्या करता है, प्रोटोनोलिसिस कर देता है। ये क्या करता है, प्रोटोनोलिसिस कर देता है। प्रोटोनोलिसिस का मतलब क्या कि ये H plus आयन और OH माइनस आयन देता है, और इस H plus आयन के को तुरंत क्या करता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है, क्योंकि ये कैसा है, स्ट्रॉन्ग बेस है, ये कैसा है, स्ट्रॉन्ग बेस है। तो जैसे ही इसको H plus आयन मिलता है और इसको एब्जॉर्ब करके ये बना देता है क्या, हाइड्रोकार्बन, ठीक है ना। तो ये क्या करता है, ये हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन कर देता है, ठीक। तो वाटर के साथ में ये रिएक्शन करता है और रिएक्शन करके ये क्या करता है, हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन कर देता है, और हाइड्रोकार्बन बनने की वजह से ये रिएक्शन जो होगी वो नहीं होती है। तो एक तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की कंडीशन ये कि हम ड्राई ईथर के प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं। एक कंडीशन और भी है कि हम यहाँ पर ऑक्सीजन का भी यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, ऑक्सीडेशन कर देता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का, तो इसकी वजह से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन नहीं हो पाता। चलो बात करते हैं कि ह्यूमन बॉडी में एक्चुअल में मैग्नीशियम भी होता है और कार्बन भी होता है, तब भी ग्रिग्नार्ड रिएक्शन क्यों नहीं होती। तो पहला पॉइंट तो यहीं से आप समझ लो कि ह्यूमन बॉडी में अगर आप सेल की बात करते हो तो 70 टू 80% जो है वो इसमें क्या है, पानी है, और पानी है तो अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना तो चेंज हो जाएगा कि इसमें हाइड्रोकार्बन में, इस वजह से ग्रिग्नार्ड रिएक्शन जो होगी वो नहीं होती है, पहली बात। दूसरी बात की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मैग्नीशियम जो होता है वो एक्चुअल में एम जी टू प्लस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। मैग्नीशियम जो होता है वो ह्यूमन बॉडी में एम जी टू प्लस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, और आपको इस रिएक्शन में चाहिए क्या, मैग्नीशियम चाहिए, ठीक है ना। तो आपको मैग्नीशियम नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा, एम जी टू प्लस मिलेगा, इस वजह से ये रिएक्शन नहीं हो पा रही है। तीसरी कंडीशन की बात अगर करते हैं तो ह्यूमन बॉडी में एल्काइल हैलाइड जो होता है बहुत ही कम क्वांटिटी में होता है, बहुत कम क्वांटिटी में होता है। ज़्यादातर अगर आप देखो तो कार्बन जो होता है वो आपको मिलेगा कि इसमें फैट में, ठीक है ना। इसके बाद में आप समझ लो तो प्रोटीन में, कार्बोहाइड्रेट में, हाइड्रोकार्बन बन जाएगा थोड़ा बहुत, और साथ में हाइड्रोक्सी ग्रुप। तो इन सब के हाइड्रोक्सी कंपाउंड, इन सब के फॉर्म में आपको जो होता है वो यहाँ पर एल्काइल ग्रुप जो होगा वो मिलता है, ठीक है ना। एल्काइल हैलाइड जो होता है बहुत ही कम क्वांटिटी में होता है और लगभग ना के बराबर होता है, ज़्यादातर जो होता है वो ये इन सब के फॉर्म में रहता है। तो जब ये एल्काइल हैलाइड होता ही नहीं है या बहुत ही कम क्वांटिटी में होता है तो ग्रिग्नार्ड रिएक्शन नहीं होगी। पहली बात तो ये सीधी सीधी यार सोच लो कि अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तुमने बना भी दिया बॉडी में तो तुरंत वो वाटर के साथ में क्या करेगा, प्रोटोनोलिसिस कर जाएगा, ठीक है। एच प्लस को एक्सेप्ट करेगा, स्ट्रॉन्ग बेस है, तुरंत एसिड बेस रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करके हाइड्रोकार्बन का फॉर्मेशन कर देगा, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर ये एक्सप्लेनेशन में आपको ये तीन पॉइंट जो हैं वो लिखने हैं और उसको एक्सप्लेन करना है।